सत शिर्यकाल प्यारे विद्यार्थियों, कुल्विंदर लार्निंग पॉइंट चैनल ते तो अड़ा स्वागत है, प्यारे विद्यार्थियों आज असी पाठ पुस्तक साहित माला पाग दस जमात दसमी दे, कविता पाग विच्चों किसाकार हाशम शा दे किसे ससी पुन्न काव टोट्यां दी प्रसंग सहत व्याख्या, केंद्री पाव ते प्रशन उत्तर करांगे पहला काव टोटा है, तुरसा मूल न मुडसा राहों, जान तली पुर तरसां, जब लग सास निरास न हुमां, मरनों मूल न डरसां, जे रब कूक ससी दी सुनसी, जाये मिला पग परसां, हाशम नहीं शहीद हो वैसां, थल मारू विच मरसां प्रसंग, ए सत्रां, दस्मी जमात दी पंजाबी दी पाढ़ पुस्तक साहित माला विच दर्ज, हाशम शा द्वारा रचित किसा ससी पुन्नू विचो लेया गया हन, इस विच पुन्नू दी पाल लई, ससी अपनी जान दी परवा किते बिना मारू थल दे विच जान दी है व्यख्या, ससी पुन्नू दी पाल लई, हर मुश्किल नू पार करन लई त्यार है, ओ केंदी है कि मैं अपनी जान तली ते तार लई है होन रस्ते विच्चों वापस नहीं आवागी, मैं मौत तो नहीं डर दी, जदो तक मेरे साँ चल दे हन, उतो तक पुन्नू दी पाल करांगी जे रब ससी दी कुक सुन लवे, ता उसनू उठते पैर दा निशान मिल जावेगा, पुन्नू तो बिना ओ मारू थल विच अपनी जान दे के शिहीद हो जावेगी अगला काव टोटा है, फड़या पंद, होई तद पंदन, टोट गई डोर पतंगों, ससी ओना तरदी आही, पुएं पर पैर पलंगों, दिलतो खौफ उतार सिदाई, वंगू शेर पलंगों, हाशम जे दम जान थलासी, हुगसू कैद फिरंगों प्रसंग, ए सत्रां दस्मी जमादी पंजाबी दी पाठ पुस्तक, साहित माला विच दर्ज, हाशम शा द्वारा रचित, किस्सा ससी पुन्नू विचों लेया गयाहन, एस विच पुन्नू दी पाल लई, ससी अपनी जान दी प्रवावी नहीं कर दी व्याख्या, ससी पुन्नू दी पालेई, मारू थल्दा रा फड़ के राही बन चुकी है, उस दी हालत डोर नाडों टुटी पतंग वरगी है, ए ओ ससी है, जिडी शाही ठाट विच पड़ी है, ते पैर वी पलंग तो जमीन ते नहीं रख दी सी, अज ओ अपने दिल तो ड आजावे, तां उसनू अंग्रेज दी कैद तो मुक्ती मिलन जिन्नी खुशी होवेगी, अगला काव टोटा है, कर असबाब लेया शहजादी, फड़या राहू शुत्तरदा, पानी खून खुराक कलेजा, रैबर दर्द हिजरदा, गल विच वाल अक्खी विच सुर्खी, सोज जनून कहरदा, हाशम वेख हवाल कलेजा, कायल शम्स का मरदा, परसंग है, ए सत्रा, दस्मी जमात दी, पंजाबी दी, पाठ पुस्तक, साहित माला विच दर्ज, हाशम शाद्वारा रचित, किस्सा ससी पुन्नू विच्चों लेया गया हन, ससी पुन्नू दी पाल व उसने उठा दे, पैरा दे, निशान दा सहारा लिया है, उसने खान पीन दी परवावी नहीं किती, उसकोल पीन लेई अपना खून, खुराक दी, खांक कलेज्जा सी, मारू थल विच रा दसनवारा कोई नहीं सी, उसकोल सिरफ पुन्नू दाव छोडा सी, मारू थल दी गर हाश्यम कहनता है कि उस दी हालत वेक के सूरज चंद वी कायल हो गए अगला काव टोटा है, चमकी आन तुपेरां विले, गर्मी गर्म बहारे, तपदी वाओ वगे असमानों पंची मार उतारे, आतश दाद्रियाओ खलुता, थल मारू वल चारे, हाश्यम फेर पिछाना मुर्दी, लूनू होत पुकारे प्रसंग, ए सत्रान दस्वी जमाद दी, पंजाबी दी पाठ पुस्तक, सहत माला विच दर्ज, हाश्यम शाद्वारा रचित, किस्सा ससी पुन्नू विचों लें अगिया हन, इस विच ससी पुन्नू दी पाल लें, तपदे मारू थल दा जो दुख संदी है, ओ ब्यान कीत गया है, व्याख्या, मारू थल विच दुपेहर दी गर्मी कारण, गरम हवा वक दी सी, गरम हवा दे कहर नाल, असमान विच उड़ते पंची वी, मर के थल्ले डिग रहे सन, चारे पासे मारू थल एक अग दे द्रिया वांग सी, जिसनू उसने पार करना सी, इस दर्द वि पिछ वी, ससी, पिछा मुडले इत्यार नहीं सी, उस दर रोम रोम पुन्नू दी पुकार कर रहा सी, ते ओ पुन्नू नू पौणा चोंदी सी अगला काव टोटा है, नाजुक पैर, मलूक ससीदे, मेंदी नाल शिंगारे, आशक वेख बहे इकवारी, जू तिन्ना परवारे, बालू रेत तपे विच थल्दे, जू पुन्नन पठे आरे, हाशम वेख यकीन ससीदा, फेर नहीं दिल हारे प्रसंग, ए सत्रान, दस्मी जमाद दी, पंजाबी दी, पाठ पुस्तक, साहत माला विच दर्ज, हाशम शा द्वारा रचित, किस्सा ससी पुन्नू विचों लईयां गया हन, एस विच ससी दी, खूब सूर्ती ते हिम्मत दी गल किती गई है व्याख्या, ससी दे पैर, गुलाब वांग बड़े कोमल हन, ओ अपने पैरानू मेंदी नाल शिंगार के रख दी सी, ससी दी खूब सूर्ती वेख के आशक, अपनी जानवारल लई त्यार हो जान दे मारू थल दी रेत इस तरह तप रही सी, जिमें जौँ पन्नवाले पठ्यारे दी कडाही विच रेत तप दी होवे, इस तरह दी रेत ते ससी दिल हारे बिना, यकीन आल पुन्नू दी पाल लई तुर रही सी अगला काव टोटा है, दिल विच तप्ष थलांदी गर्मी, आन फिराकर जानी, किचरक नैन देन दिल बरियां, चोन लबां विच पानी, फिर फिर डाड करे हठ दिल्दा, पर जद बहुत विहानी, हाशम याद पंबोर पैयो सू, तुट गया मान निमानी परसंग है, एस अत्रां, दस्मी जमाद दी, पंजाबी दी, पाठ पुस्तक, साहित माला दे विच दर्ज, हाशम शाद्वारा रचित, किसा ससी पुन्नु विचोन ले यागया हान, इस विच ससी दी दर्द परी हालत नू दिखाया गया है व्यक्या मारू थल दी गर्मी, ते ससी दे दिल विच पुन्नु दे व छोड़े दी गर्मी, एस दर्द परी हालत नू होर खराब का रही सी उस दे नैन किनना चेर साथ दिन दे, ओ वी पाणी बाणबाण के बुल्ला ते चो रहे सी, फिर पुन्नु दी याद दा जोर पवे, ते उस दा देल पुन्नु नू मिलन दी जिद करे, जदों उस दे दुखा दी अत हो गई, ता उस नू अपना शेहर पंबोर याद ओन ल अगला काव टोटा है, जे जाना छट जान सुती नू एक पल पलकन चमका, गर्द होये विच गर्द थलां दी वांग जवाहर दमका, जल वांगुर रुलदेन दिखाई थल मारू दियां चमका, हाशम कौन ससी बिन विखे, एश इश्क दियां रमका प्रसंग, ए सत्रां दस्वी जमात दी पंजाबी दी पाठ पुस्तक साहित माला विच दर्ज, हाशम शा द्वारा रचित, किस्सा ससी पुन्नू विचोन लईयां गया हन, इस विच पुन्नू दी पाल लई निकली, ससी दी हालत बहुत खराब दखाई गई है व्याख्या, ससी केंदी, जे उसनू पता हुन्दा, कि पुन्नू उसनू रात नू सुत्ती पहिनू छड़ के चला जावेगा, ता ओ सारी रात एक पल भी ना सोंदी हुन ओ मारू थल्दी रेत विच रेत बणके जवाहर वांग चमकन लई त्यार है, गर्मी कारण मारू थल्दी चमक दी रेत वी पाणी दा पलेखा पौंदी है हाशम कहनदा है कि ससी तो बिना होर कोई वी एस इश्क दी असह पीड़नू नहीं सह सकदा, केवल ससी ने ही इश्क दी तमक नू महसूस किता है अगला काव तोटा है, कुछ डिगदी, कुछ टेंदी उठती, बिन्दी ते दमलेंदी, ज्यों कर तोट शराबों आवे, फिर उतेवल वेंदी, तूंडे खोज शुतर्दा के तवल हर्गिज पालन पैंदी, हाशम जगतना क्यों कर गावे, प्रीत संपूरन जेंदी प्रसंग ए सत्रान दस्वी जमादी पंजाबी दी पाठ पुस्तक सहत माला विच दर्ज, हाशम शाद्वारा रचित किस्सा ससी पुन्नू विच्चों लियागियाहन ससी मारू थल्विच पुन्नू दे ऊट दे पैर दा निशान पाल रही है, पर हुण उस दा होसला तुटदा परती थुन्दा है व्यक्या मारू थल्विच ससी दी हालत बहुत खराब हो रही है, कदे ओ डिग पैंदी है, कदे उठके बै के सालेंदी है, ओ इस तरह डिगडी तैंदी जा रही है, जिवें किसे शराबी नू शराब दी तोट लगी होई फिर वी ओ अग्गे वद्दी होई, उठ दे पैरदा निशान पाल रही है, जो उसनू किते वी नहीं मिल रहा हाशम कहनदा है, कि उन्हा दी गाथा सारा संसार गौंदा है, जो अखीर तक अपनी प्रीत निबौंदी हन अगला काव टोटा है, सिर्तर खोज उते गश आया, मौत ससीदी आई, खोशरो यार असांत उदकारन थलविच जान गवाई, डिग दी सार गया दम निकल, तन्थों जान सिदाई, हाशम करलखलख शुकराने, इश्क वलों रह आई प्रसंग, ए सत्रान दस्वी जमादी पंजाबी दी पाठ पुस्तक सहत माला विच दर्ज हाशम शाद्वारा रचीत किस्सा ससी पुन्नू विच्चों लेया गया हन इस विच मारू थल विच पुन्नू दी पाल कर दी ससी दा अंतिम समा दिखाया गया है विच्च्या, पुन्नू दे ऊठ दे पैर दा निशान पाल रही ससी नू एक जगा ऊठ दे पैर दा निशान मिल जन्दा है ससी निशान दे सिर रख दे ही बेहोश हो जन्दी है ते उत्थे ही उस दी मौत आंदी है इस तरह लगदा जिमें कह रही होवे पुन्नू हमेशा खोश रहो मैं तेरे कारण मारू थलविच जान गवाई है डिख दे सार ही ससी दी जान उस दे शरीर विच्चो निकल गई हाशम लिखदा है कि ससी रब दा तनवाद कर दी है कि उस ने अपने प्यार नू आखरी सहां तक निबाया प्यारे विध्यार्थियों हुन असी किस्सा ससी पुन्नू दा केंद्री पाव करांगी इस दा केंद्री पाव है ससी पुन्नू किसा हाशम शा द्वारा लिखिया गया है इस विच ससी ने पुन्नू दी पाल लई अपने सारे सुख राम त्याग दिते उसने अपने प्यार पुन्नू लई तप दे मारू थल विच अपनी जान कुर्बान कार दिती सी प्यारे विद्यार्थियों हुण असी वस्तूनिष्ट प्रशन करांगे पहला प्रशन है किस सा ससी पुन्नू किस दी रचना है उत्तर हाशम शादी प्रशन हाशम ने किस नू आतषदा द्रिया केहा है उत्तर तपदे मारू थल नू प्रेशन, ससी ने पैरांदा शिंगार किस नाल कीता होया सी? उत्तर, महंदी नाल अगला प्रेशन है, ससी पुन्नू किस से विच किस शहर दा जिकर होया है? उत्तर, पंबोर अगला प्रेशन है, कौन जान तली ते तर के मारू थल जानदा है? उत्तर, ससी अग्ला प्रेशन है ससी मारू थलवेच किस ते पैरांदा निशान पाल रही है उत्तर उट दे अग्ला प्रेशन है कौन ससी नू सुत्ती पहीनू छड़े के चला जान्दा है उत्तर पुण्नू सो प्यारे विद्यार्थियों एसी हाशम शादा किसा ससी पुण्नू जेकर तो अनू साधी वीडियो चंगी लगी ते तुसी साधे चैनल ते नमे हो तब प्लीज चैनल नो लाइक शेर ते सब्सक्राइब जरूर करना तानवाद